नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल पेश होने वाला है, लेकिन क्या ये पास हो पाएगा? और अगर महिला आरक्षण बिल पास होता है तो क्या ऐसे में ये माना जाए कि केंद्र सरकार यहाँ पर कुछ चुनिंदा महिलाओं को ही आरक्षण देती हुई नजर आ रही है? यानी कि यहाँ पर भी जाति के नाम पर, यहाँ पर भी कई ऐसी चीज़ों को लाकर ऐसी महिलाओं को ही आरक्षण दिया जाएगा जो उच्च स्तरीय हैं, जो उच्च जाति की हैं। ऐसे में मायावती ने एक सवाल खड़ा किया था, तो उसी सवाल के तहत यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि क्या यहाँ पर केंद्र सरकार महिलाओं को आकर्षित करने के लिए कुछ चुनिंदा महिलाओं के आरक्षण की बात कर रही है। जैसे कि मायावती ने कोटा सिस्टम की बात कही। मायावती ने कहा कि अगर यहाँ पर लोकसभा में बिल पास होता है और उस बिल में यहाँ पर दिखाया जाता है कि यहाँ पर आदिवासी महिलाओं के लिए, यहाँ पर पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए, यहाँ पर दलित महिलाओं के लिए, यहाँ पर तमाम उन अनुसूचित जाति जनजाति की महिलाओं के लिए भी आरक्षण दिया जाएगा, तो हम मानेंगे कि ये वाकई महिला आरक्षण बिल को पास होना चाहिए। तो इसमें सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा है कि क्या यहाँ पर अब कोटा सिस्टम की बात कही जा रही है वो भी होता हुआ नजर आएगा, जिसको लेकर यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि उच्च स्तरीय की बात करें तो यहाँ पर पार्लियामेंट में आ, केंद्र सरकार की तरफ से जो सांसद हैं, मंत्रियां हैं, आ, जो महिला मंत्री हैं, महिला सांसद हैं, जैसे कि यहाँ पर स्मृति ईरानी की बात करें, यहाँ पर हेमा मालिनी की बात करें, मेनका गांधी की बात करें, तमाम वो महिलाएं हैं जिन्हें यहाँ पर महिला आरक्षण बिल का फ़ायदा मिल सकता है, जिन्हें यहाँ पर लाभ हो सकता है। लेकिन उन महिलाओं का क्या जो पिछड़े वर्ग से आती हैं, जो सीधे संसद तक भी नहीं पहुँच पाती हैं, वो अपनी आवाज़ कैसे उठा पाएंगी? इसलिए यहाँ पर ये कोशिश की जा रही है कि क्या केंद्र सरकार 2024 के लोकसभा चुनाव को देखते हुए यहाँ पर महिला आरक्षण बिल तो ला रही है, लेकिन इसमें सही तरीके से इस बिल को नहीं पेश किया जा रहा है। बार-बार विपक्ष ये सवाल उठा रहा है। अब ये देखना होगा कि क्या यहाँ पर तमाम महिलाओं को आरक्षण मिलेगा या सिर्फ कुछ चुनिंदा, अ, महिलाओं की बात कही जा रही है। क्या कुछ लगता है आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।